सब कुछ तो अच्छा लगता है, पर जो छोटे रैंक के अधिकारी होते हैं, जैसे ग्राम प्रधान हुए, बीडीओ हुए, इनको सबको अगर विशेष से एक बार बुलाकर माननीय सीएम जी पूछें कैसे क्या हो रहा है और उस गांव की जनता को भी बुलाएं कि कैसे क्या हो रहा है, तो बहुत कुछ बदल सकता है।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
वो बहुत कुछ बदल रहा है।
राहुल गांधी की बात करें, राहुल गांधी जिस हिसाब से इंडिया जोड़ो की यात्रा पर लेके चल रहे हैं और अभी उनका यूपी में आज से उनकी यात्राएं शुरू हो रही हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे? लोकसभा चुनाव में कितना ये इंडिया जुड़ेगा, आ, कामयाब होंगे राहुल गांधी जी, कामयाब हो पाएंगे या फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे?
नहीं, प्रधानमंत्री जी ही हैं, प्रधानमंत्री जी भी रहेंगे और किसी के कुछ कहने से और भड़काने से सरकार नहीं बदली जा सकती है। सीट है, पूरा का पूरा सीट बीजेपी को ही मिलेगा।
Akhilesh Yadav कर रहे हैं जीतने नहीं देंगे, फेल कर रहे हैं कि गड़बड़ कर देंगे।
और नहीं नहीं, ये सब गलत बात है। वो कहते कुछ और है और होता कुछ और है। और पूर्ण बहुमत से बीजेपी आ रही है और माननीय प्रधानमंत्री जी पीएम रहेंगे और माननीय सीएम जी सीएम ही रहेंगे, कोई हटा नहीं।
चर्चा बात सब लोग तो कह रहे हैं Akhilesh Yadav आ रहे हैं।
Akhilesh Yadav को कोई वो नहीं है, वैल्यू नहीं है, नहीं कोई वैल्यू नहीं है,
हाँ, Akhilesh Yadav कोई वैल्यू नहीं, Akhilesh Yadav की सारी वैल्यू खत्म।
सारी वैल्यू ख़त्म है।
हाँ, कहाँ है?
ये बहुत अत्याचार किए किसानों को, समय से बिजली नहीं देते थे, हर चीज़ प्रताड़ित करते थे, किसान लोग दुखी थे, पानी नहीं खेत में सूखा था, पानी नहीं मिलता था, थोड़ा जैसे खेत में पानी जाता था तो बिजली।
नमस्कार, आप देख रहे हैं pg news, मैं प्रवीण आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। लोकसभा चुनाव जैसे जैसे नज़दीक आ रहा है वैसे वैसे चुनावी सरगर्मियां जो हैं वो बहुत तेज हो रही हैं। ऐसे में अगर हम बात करें तो अलौकिक छवि और दिव्य शक्तियों के धनी हमारे साथ suraj Das Maharaj जी हैं, जो अयोध्या से वायरल होते हैं और आज इन्हें बहुत सारे टीवी चैनल वाले अपने डिबेट पे बैठाना चाहते हैं और उस राजनीतिक पॉइंट पर हर एक पॉइंट पर बातचीत करना चाहते हैं कि लोकसभा चुनाव को लेकर suraj Das Maharaj जी का क्या बयान है और क्या माहौल बनने वाला है। तो सबसे पहले suraj Das Maharaj जी, फिर से एक बार pg news चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जय जय श्री राम, जय बजरंगबली की जय, जय।
बजरंगबली की जय। फ्रेम में आप suraj Das Maharaj जी के साथ जितने लोगों को देख रहे हैं, सब महाराज जी के आसपास के लोग सहयोगी और सपोर्ट करने वाले हैं। महाराज जी एक सवाल की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, जिस प्रकार से दिल्ली में किसानों का धरना चल रहा है अपनी मांगों को लेकर, महाराज जी का क्या बयान होगा?
मांगे पूरी होनी चाहिए और किसान भाइयों को सहयोग करना चाहिए सरकार को, और जो दंगा फसाद कर रहे हैं ऐसा नहीं करना चाहिए, शांतिपूर्वक काम करना चाहिए, देश में एकता बननी चाहिए, जी।
शांतिपूर्वक काम करना चाहिए, देश में एकता बननी चाहिए। लेकिन ये बताइए कि दिल्ली के गेटवे ऑफ इंडिया पर अगर हम बात करें, जिस प्रकार से वहाँ पर उग्र प्रदर्शन चल रहा है, वहाँ पर लाठियाँ चार्ज की जा रही हैं, पुलिस पूरा एकदम तैनात की किया गया है, एकदम तमाम प्रकार के उपद्रव मचा हुआ है, क्यों ऐसा हो रहा है देश में?
कुछ किसान भाइयों के बीच में खालिस्तानी घुस चुके हैं और भड़का रहे हैं, भड़काने का काम कर रहे हैं और इसीलिए सरकार को शक्ति प्रदर्शन करना पड़ रहा है, लाठीचार्ज करना पड़ रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हमारी यही निवेदन है, हाथ जोड़कर विनती है कि शांति से बैठकर बात सुन लिया जाए, हल हो जाए और खालिस्तानियों का कहना मत माना जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जी।
भारत का सबसे अच्छा नेता suraj Das Maharaj जी किसको मानते हैं?
माननीय प्रधानमंत्री जी को, माननीय सीएम आदित्यनाथ योगी जी को।
अच्छा, सीएम योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री हैं और माननीय नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, इसलिए आप दोनों लोगों को सबसे अच्छा मानते हैं।
जी जी।
हम्म, अगर ये नहीं होते तब?
तो देश सही से नहीं चल पाता और जैसे पहले लूट मार काट पीट थी वही हमेशा रहता और देश हमेशा पीछे रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
और जब से माननीय प्रधानमंत्री जी की, माननीय मुख्यमंत्री जी की सरकार हुई है, तब से देश चारों ओर से विकास कर रहा है, हर कार्य सुलभ हो रहा है और सुगम हो रहा है।
हम्म। हम्म। सुगम हो रहा है, सुलभ और सुगम हो रहा है।
जी।
देश में अगर हम बात करें तो क्या आप ये बता सकते हैं महाराज जी कि सत्ता, शासन, पद, प्रतिष्ठा क्या किसी के हाथ में हमेशा रहता है या नहीं रहता?
नहीं, हमेशा नहीं रहता है, जनता है ये, ये जैसे करेंगे कर्म ही प्रधान है, कर्म करेंगे तो हमेशा रहेंगे, कर्म नहीं करेंगे तो दस साल पाँच साल जो होता है उसके बाद बदल दिए जाएंगे।
बदल दिए जाएंगे।
जी।
हम्म। क्या लगता है बीजेपी अभी लंबे समय तक चलेगी या फिर एक दो और पंचवर्षीय में सुपड़ा साफ हो जाएगा?
नहीं नहीं, अगर ऐसे ही चलता रहा और ऐसे लगन के साथ काम करते रहे और सबकी बातें मानते रहे, सुनते रहेंगे तो वैसे हमारे प्रधानमंत्री जी और माननीय मुख्यमंत्री जी का कोई जोड़ नहीं और न कोई तोड़ है, तो हमारे हिसाब से तो यही रहेंगे अगर ऐसे काम होता रहेगा तो।
यही। हम्म।
जी।
अगर हम राहुल गांधी की बात करें, राहुल गांधी जिस हिसाब से इंडिया जोड़ो की यात्रा पर लेके चल रहे हैं और अभी उनका यूपी में आज से उनकी यात्राएं शुरू हो रही हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे? लोकसभा चुनाव में कितना ये इंडिया जुड़ेगा, आ, कामयाब होंगे राहुल गांधी जी, कामयाब हो पाएंगे या फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे?
नहीं, प्रधानमंत्री जी ही हैं, प्रधानमंत्री जी भी रहेंगे और किसी के कुछ कहने से और भड़काने से सरकार नहीं बदली जा सकती है।
हम्म। हाँ, किसी के कहने से और कुछ करने से सरकार नहीं भड़का सकती, बदल सकती है।
जी। जी जी।
हाँ, हम्म। राहुल गांधी के अंदर आपको अच्छाई क्या-क्या नजर आती है? अच्छाई बताइएगा। लोग बुराई पूछते हैं लेकिन हम अच्छाई पूछ रहे हैं।
उनकी अच्छाई ही नहीं है तो क्या बताएं हम।
हाँ,
कोई चीज़ अच्छा लगे तब भी बताएंगे। और
राहुल गांधी के अंदर कोई अच्छाई ही नहीं है, सारी अच्छाई खत्म है।
नहीं होगी तो वो हमको पता नहीं है कि, कि वो इधर आते भी नहीं हैं और हमको प्रत्यक्ष देखते भी नहीं हैं उनको, और जब कभी मिलेंगे तभी पता चलेगा कि अच्छाई क्या है, बुराई क्या है।
हम्म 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 हम्म
जी हमारे दादाजी भी बैठे हैं, इनसे पूछिए, बताएंगे दादा।
हाँ हाँ। मुख्यमंत्री जी के अंदर, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अंदर सबसे अच्छा पॉइंट आपका क्या लगता है और सबसे खराब पॉइंट क्या लगता है?
सबसे अच्छा पॉइंट ये है कि वो छोटे से भी छोटे व्यक्ति का ध्यान देते हैं और छोटी से छोटी रोड, तालाब, इनारा, नदी, मकान, आश्रम कुछ भी हो उस पर विशेष खुद आकर देखते हैं और बनवाते हैं, करते हैं और सभी गरीबों का और महिलाओं का विशेष ध्यान देते हैं वो, इसीलिए वो गरीबों को मसीहा कहते हैं। यहाँ
इसीलिए गरीबों को मसीहा कहा जाता है योगी आदित्यनाथ को ना, इसीलिए कहा जाता है जो सबका ध्यान देते हैं। एक सवाल हो सकता है कि मुख्यमंत्री जी इस वीडियो को देख रहे हैं, क्या कुछ उनको सुधार करना चाहिए यूपी के अंदर ताकि उनकी चर्चा और बढ़ जाए और लोग समझने लगे कि नहीं मुख्यमंत्री जी का ये काम और अच्छा है। आपके हिसाब से क्या कुछ कमी नज़र आती है प्रदेश के अंदर?
सब कुछ तो अच्छा लगता है, पर जो छोटे रैंक के अधिकारी होते हैं, जैसे ग्राम प्रधान हुए, बीडीओ हुए, इनको सबको अगर विशेष एक बार बुलाकर माननीय सीएम जी पूछें कैसे क्या हो रहा है और उस गांव की जनता को भी बुलाएं कि कैसे क्या हो रहा है, तो बहुत कुछ बदल सकता है, वो बहुत कुछ बदल रहा है।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। तो जो जो योजनाएं वहाँ से निकलती हैं, जो गांव तक नहीं पहुंच पाती है, जो करप्ट अधिकारी होते हैं जो बीच में खा लेते हैं, शायद इस चीज़ से मामला बच जाएगा। सही मैं कह रहा हूँ?
जी जी एकदम सही।
आपको बता दें कि ये बाबा जी हैं, ये बाल योगी के बाबा जी हैं, थोड़ा इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। गांव के हैं ना?
ये हाँ बाबा जी यहाँ मंदिर पे आते हैं, जो भी करते हैं सेवा करते हैं और बहुत बढ़िया दादाजी हैं और भगवान के बहुत।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म दादाजी से थोड़ा जानकारी लेते हैं। दादाजी बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या नाम हुआ आपका?
सुरेंद्र कुमार सिंह।
सुरेंद्र कुमार सिंह।
हाँ।
सबसे पहला सवाल, क्या कहना चाहेंगे बाल योगी suraj das maharaj जी के लिए? आराम से बोलिए, कोई दिक्कत हाँ।
जब से आए, जिस प्रकार से सूरज उगता है, चिड़िया कोयल सब बोलती है, पर पक्षी सब चलते फिरते रहते हैं, आनंद करते हैं।
हाँ। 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 हाँ।
और सब और, और रात में जो है अंध उल्लू चोर डकैत सब लोग भाग जाते हैं।
हाँ।
और सूरज के आने पर
हाँ।
सभी अज्ञानता दूर हुई है, इनके आने पर सब व्यवस्था सुरक्षित है।
सब व्यवस्था सुरक्षित हो गई मिसरौली गांव की।
जी, बिसौली गांव के।
अच्छा ये बताइए कि जब suraj das maharaj जी की चर्चा टीवी चैनलों पर आप देख रहे थे, पूरा एकदम चर्चा में ये थे, पूरा बड़े बड़े चैनल इनसे डिबेट कर रहे थे।
जी जी।
कैसा लग रहा था कि आज हमारे महाराज जी टीवी के हर चैनलों पर छाए हुए हैं?
हाँ, हमको अच्छा लग रहा था।
हाँ।
आज महाराज जी हमारे टीवी छाए हुए हैं, उनका कैसे तड़ाक से बोलते हैं।
हाँ। हाँ।
ऐसे लड़के को आजकल हम देख रहा नहीं कै, कैसे बोलना चाहिए, कैसे इनमें।
बारह साल की एज में जहां लड़के अच्छे से कपड़े नहीं पहनना सीखते हैं, अच्छे से चलना नहीं जानते हैं, वहां पे अगर इनसे कोई भी सवाल कर दिया जाए, राजनीतिक मुद्दों से लेकर सांसारिक मुद्दों तक, आध्यात्मिक मुद्दों तक, हर सवाल का जवाब बड़े अच्छे से दे देते हैं।
हाँ बढ़िया।
हाँ, कैसे ये सब हो पाता है?
ये परमात्मा की असीम कृपा है, हो पाता है।
हाँ, हाँ,
परमात्मा ने इनको बुद्धि दिया है, इसलिए उन, उनकी बुद्धि प्रखर है, तीव्र है।
हम्म, हाँ, हाँ,
और हम लोग अज्ञानी हैं, इनके सामने कोई बात नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम उतना अच्छा।
हाँ, इसीलिए हम लोग उतना अच्छा नहीं कर पाते हैं। महाराज जी, अ, बाबा जी, क्या लगता है Loksabha चुनाव नजदीक है, कौन आ रहा है?
भाजपा आएंगे, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनेंगे, योगी जी मुख्यमंत्री बनेंगे, और प्रधानमंत्री राम बनेंगे और योगी लक्ष्मण बनेंगे।
हाँ, हाँ, हाँ,
और बाकी जितने जितने लोग हैं, अमित शाह हैं, राजनाथ सिंह हैं, ये भरत शत्रुघ्न बनेंगे।
हम्म, भरत शत्रुघ्न बनेंगे।
शत्रुघ्न
अच्छा, शत्रुघ्न। अच्छा महाराज जी, लोग तो कह रहे हैं कि अब योगी जी को प्रधानमंत्री बनाया जाएगा, क्या लगता है योगी जी प्रधानमंत्री बन जाएंगे?
बाद में बनेंगे, लेकिन नरेंद्र मोदी अब तक जब तक रहेंगे तब तक उनको प्रधानमंत्री बनाना है, बना रहना है।
बने रहना है। हाँ, गांव में का चर्चा बा, सब लोग तो कह रहे हैं Akhilesh Yadav आ रहे हैं।
उसमें कोई Akhilesh Yadav को कोई वो नहीं है, वैल्यू नहीं है, नहीं कोई वैल्यू नहीं है,
हाँ, Akhilesh Yadav कोई वैल्यू नहीं, Akhilesh Yadav की सारी वैल्यू खत्म।
सारी वैल्यू ख़त्म है।
हाँ, काहे?
ये बहुत अत्याचार के किसानों को समय से बिजली नहीं देते थे, हर चीज़ प्रताड़ित करते थे, किसान लोग दुखी थे, पानी नहीं खेत में सूखा था, पानी नहीं मिलता था।
हम्म, हम्म,
थोड़ा जैसे खेत में पानी जाता था तो बिजली गुम हो जाती थी, खेत सूख जाता था।
हाँ, योगी सरकार में बिजली सही आ रही है,
हाँ, योगी सरकार में बिजली सही आ रही है।
नौकरी नहीं मिल रही है, ये बच्चों का कहना है, क्या कहेंगे?
नए ये लोगों में आत्मनिर्भरता बनाया जाए, बच्चे स्वावलंबी बनाया जाए। और लोग नौकरी डिपेंड रहे हैं, कोई भी व्यापार कर सकते हैं, दूध बेच सकते हैं, कोई भी काम कर सकते हैं।
हम्म,
कोई काम जो है छोटा नहीं है।
हम्म,
कृष्ण जी जूठा पत्तल फेंके और ब्राह्मणों को पैर छुए, पैर धोए, ये ये मामूली बात है।
हम्म,
कृष्ण जी महान बने तो हम लोगों आने वाली पीढ़ी जो है कृष्ण जी की तरह, राम जी की तरह बनना चाहिए। और ऐसे कहा।
करना चाहिए। तो आप ये देख सकते हैं, ये बाबा जी थे। महाराज जी, क्या लगता है Loksabha चुनाव में अब की बार बीजेपी कितना सीट मार सकती है?
जी जितना सीट है पूरा का पूरा सीट बीजेपी को ही मिलेगा।
हम्म। Akhilesh Yadav कह रहे हैं जीतने नहीं देंगे।
फेल कर रहे हैं कि गड़बड़ कर देंगे?
नहीं नहीं, ये सब गलत बात है। वो कहते कुछ और है और होता कुछ और है। और पूर्ण बहुमत से बीजेपी आ रही है और माननीय प्रधानमंत्री जी पीएम रहेंगे और माननीय सीएम जी सीएम ही रहेंगे, कोई हटा नहीं सकता है।
हम्म, कोई हटा नहीं सकता है।
जी, बजरंग बली की कृपा हमेशा उन पर बनी है और बनी रहेगी।
हम्म, हम्म, बजरंगबली बाबा की कृपा हमेशा बनी रहेगी।
जी जी जी।
हाँ, बहुत सारे दर्शक इस वीडियो को इस समय देख रहे हैं, सबके लिए क्या कहना चाहेंगे? रोजगारों का एक म-, नौजवानों का एक मुद्दा है कि रोजगार नहीं मिल रहा है, नौकरियां नहीं आ रही योगी सरकार में। देश का तो विकास हो रहा है लेकिन रोजगार नहीं मिल पा रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे महाराज जी, क्या कहेंगे?
आजकल सब
हम्म, हम्म,
काहिल होना चाह रहे हैं, क्योंकि पहले कई काम ही होते थे, अब सोच रहे हैं सब स-, पढ़ते लिखते हैं नहीं सही से और इधर उधर घूमेंगे और सोचेंगे कि सरकारी नौकरी मिल जाए और उसके बाद हम ऐश करें।
हम्म, हम्म, हाँ, हाँ,
अरे कर्म कीजिए, कर्म के अनुसार फल मिलता है, मिलेगा।
मिलेगा।
जी।
लास्ट में क्या कहवा महाराज जी, आखिरी और अंतिम सवाल।
बोले बजरंग बली की जय, बोल सियापति रामचंद्र की जय, हर हर महादेव शंभो।
शंभो शंभो का कहबा?
जोन कह देबा वह कह देबा।
जय सिया राम, जय हनुमान,
जय सिया राम, जय जय हनुमान जी महाराज की जय।
जय सिया राम, जय जय हो। तो आप ये देख सकते हैं हमारे साथ बाल योगी suraj das maharaj जी थे और अपनी बात रख रहे थे Loksabha election को लेकर। इनकी बातें, बातें आप लोगों को कैसी लगी comment राय में अपनी राय जरूर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करके तमाम लोगों तक पहुंचाने की कृपा करिएगा। चलिए मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में और एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।